अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to another video of short lectures by Abdul Qadir. Guys I hope आप सब ठीक होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि Civilians की Pakistan Navy में जो जॉब्स आई थी उनके Test आज 6 अप्रैल से स्टार्ट हो चुके हैं। तो आज की वीडियो में कोशिश करूँगा कि जितनी शॉर्ट हो सके, लेकिन हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर करेंगे, जिसमें मेजरली हम रिक्रूटमेंट के स्टेप्स को की बात कर लेंगे, Test डे की फॉर्मेलिटीज़ की बात कर लेंगे, क्या चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, क्या आपके जहन में होना चाहिए, किन चीज़ों का आपको ऑलरेडी पता होना चाहिए। हम Test के पैटर्न की बात करेंगे, स्पेसिफ़िकली हम LDC, Udc और असिस्टेंट के Test की उसके पैटर्न की बात करेंगे। फिर बात करेंगे रिज़ल्ट कब तक एक्सपेक्टेड है और उसके बाद जो भी प्रोसीजर होता है रिक्रूटमेंट का, जिसमें Personality Test होता है, Medical Test आता है, LDC और Udc का Trade Test जो कि टाइपिंग Test है वो होता है, Interview होता है और Interview में फिर बाद में जो शॉर्ट लिस्ट होने वाले लोगों की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है और फिर फर्दर फार जो फाइनल सिलेक्शन होती है। हम इनकी टाइमलाइन के हवाले से भी बात करेंगे और थोड़े टाइम में मैक्सिमम Information जितनी हम इसमें कवर कर सकेंगे वो हम करेंगे। और जो चीज़ें ऑलरेडी अपलोडेड हैं हमारे चैनल पे, मैं कोशिश करूँगा उनको नए सिरे से डिस्कस करने के बजाय उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मैं ऐड कर दूँ। तो आपका टाइम ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं। लेकिन I request कि अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जो भी हमारी लेटेस्ट वीडियो आए आपको उसका नोटिफिकेशन मिले और आप टाइमली चीज़ों को फॉलो कर सकें। तो सबसे पहले हम अगर Test डे की फॉर्मेलिटी की बात करें तो उसके लिए आपके पास जिस दिन आपका Test है आपके पास जो कंप्यूटर जनरेटेड स्लिप है वो मौजूद होनी चाहिए। फ़ोटो अगर उसके पास उसके ऊपर आपने लगाई भी है तो भी आपके पास एक पासपोर्ट साइज़ पिक्चर होनी चाहिए जो कि आप स्टेपल कर लें अपनी स्लिप के ऊपर। उसके बाद जो Test की फ़ीस है, जो दो सौ रुपया फ़ीस है, वो आपके पास कैश में मौजूद होनी चाहिए। आपका ओरिजिनल डोमिसाइल आपके पास हो, आपका ओरिजिनल सी एन आई सी या बेफार्म जो भी आपके पास जो आपका हो वो आपके पास मौजूद होना चाहिए। और एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो उसमें हमारे पास जो डिग्री आपको एलिजिबल कर रही है उस जॉब के लिए, अगर असिस्टेंट के लिए आपने ग्रेजुएशन या जिस डिग्री की बेस पे अप्लाई कर रहे हैं वो डिग्री आपके पास लाजमी मौजूद होनी चाहिए। उसके नीचे वाली मैट्रिक या इंटर वाली लाजमी नहीं है। उसी तरह अगर Udc के लिए अप्लाई किया है आपने बारह साल की तालीम की बेस पे तो आपके पास उसका सर्टिफिकेट मौजूद होना चाहिए और LDC के पास मैट्रिक का सर्टिफिकेट मौजूद होना चाहिए। ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास कम्प्लीटली मौजूद होने चाहिए जब आप Test डे पे आप Test देने जाएँ। इसके अलावा आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। इसका प्रोसीजर ये होगा कि आप अपने ये डॉक्यूमेंट्स लेके जब रिक्रूटमेंट ऑफिस में जाएंगे वहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी, ये वाले डॉक्यूमेंट्स आपके चेक किए जाएंगे। उसके बाद आपको दूसरी जगह पे अपनी फ़ी डिपॉजिट करवानी पड़ेगी, जिसके बाद आपके स्लिप के ऊपर वो पेड की स्टैम्प लगा देंगे।
फिर आपके पास जो मोबाइल है वो आप वहाँ पे रिक्रूटमेंट ऑफिस में डिपॉजिट करवा सकते हैं, जिसकी आपको एक स्लिप दे देंगे, जिसके कोई चार्जेस नहीं आपसे लिए जाएंगे। तो आप घर पे मोबाइल छोड़ने की बजाय अपने साथ ले जाएं ताकि आपको लोगों से कम्युनिकेट करने में भी इशू ना हो। कोई आपके पास आपको इशू आ जाता है तो आप लोगों से राब्ता कर सकें, अपना इशू बयान कर सकें। फिर जो चीज़ें आपके पास Test के दौरान नहीं होनी चाहिए उसमें सारी की सारी स्मार्ट डिवाइसेस हैं, मोबाइल भी शामिल हो जाते हैं, स्मार्ट वॉचेस भी शामिल हो जाती हैं, या इसी तरह का कोई भी कैलकुलेटर या कोई भी स्मार्ट डायरी वो आपके पास नहीं रहेगी। वो आपने या तो जमा करवा देनी है या वहीं जो आपका Test हॉल होगा उसके बाहर साइड पे आपने वहाँ पे डिपॉजिट करवा देनी है। आपकी जेब में चाबियाँ नहीं होनी चाहिए, वो भी वहीं पे रखवा दी जाएंगी। इवन आपके पास <clears throat> किसी भी तरह का राइटिंग मटेरियल नहीं होगा। आपके पास अगर जेब में कोई पेन, मार्कर, पेंसिल कुछ भी होगी तो वो आपसे बाहर ही रखवा दी जाएगी। कैप नहीं पहननी होगी आपने, कैप भी आपकी उतरवा दी जाएगी। इवन आपको Test सेंटर में जाने से पहले आपकी मैनुअल वॉचेज़ जो हैं वो भी उतरवा के कहा जाएगा कि आप अपनी जेब में रख लें। तो बेहतर है अगर कोई चीज़ें आप अवॉइड कर सकें। अगर कोई इनमें से आपकी महंगी चीज़ है, कोई स्मार्ट वॉचेज़ हैं, चाबियां हैं आपकी गाड़ी की, बाइक की, तो वो आप बेहतर है कि उसी पाउच में जहाँ पे आप मोबाइल डिपॉजिट करवा रहे होंगे उधर ही ये चीज़ें भी जो भी आपकी कीमती चीज़ें हैं वो आप उधर ही उसी पाउच में जमा करवा के उसकी स्लिप ले लेंगे। फिर आप जब Test कंडक्ट के फ़ेज़ में जाएंगे तो ये चीज़ आप जहन में रखें कि आपको जो भी Test का टाइम है आपका वो हंड्रेड परसेंट फॉलो होना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको काफ़ी वेट भी करना पड़ सकता है, रफली आपको एक से डेढ़ से दो घंटे तक भी आपको वेट करना पड़ सकता है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखें। और साइड बाय साइड इसका ये फ़ायदा भी है कि इन केस अगर कोई लेट हो जाता है और अपने Test सेंटर में पहुंचने से, तो वो अगले बैच के साथ भी Test दे सकता है। तो ऐसा इशू नहीं है, आपका आठ बजे का टाइम है, नौ बजे दस बजे तक भी आप जा सकते हैं। हाँ, ये चीज़ जहन में रखें कि बारह बजे जो लास्ट स्लॉट है उसके लिए भी साढ़े बारह बजे तक की एंट्री हो सकती है। तो जो बारह बजे वाले हैं वो कोशिश करें साढ़े बारह से ज़्यादा लेट ना हो। उसके अलावा जो पहले वाले हैं आठ, नौ, दस, ग्यारह बजे वाले भी, वो भी साढ़े बारह बजे तक पहुंच के अपना Test वो कंडक्ट करवा सकते हैं। ठीक हो गया। I hope कि आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई हैं। Test के ड्यूरेशन की बात करें तो इसमें आपके 105 एम सी क्यूज़ होंगे, तीन हिस्सों में 40, 40 और 25, और इसका टोटल टाइम आपका 45 मिनट्स होगा, अराउंड 45-46 मिनट्स, जिसमें पहला पोर्शन आपका इंटेलिजेंस का आ जाएगा। उसकी इंटेलिजेंस में आपके 40 सवाल होंगे और साढ़े सत्रह मिनट आपके पास, साढ़े सत्रह अठारह मिनट आपके पास टाइम होगा। इंटेलिजेंस पोर्शन से आगे अगर वो आपका क्वालिफाई होता है तो फिर आपके पास आगे एकेडमिक का पोर्शन ओपन हो जाएगा। उसमें भी इसी तरह है, 40 क्वेश्चन है एम सी क्यूज़ और आपको 25 मिनट का टाइम दिया जाएगा। ये चीज़ जहन में रखें कि ये सारे के सारे Test कंप्यूटर बेस्ड होते हैं, कंप्यूटर पे आपके Test लिए जाएंगे। और लास्ट जो आपका पोर्शन होगा वो होगा कंप्यूटर रिलेटेड, जिसमें 25 सवाल होंगे और 10 मिनट का टाइम आपके पास होगा। और इवेंचुअली जब आप ये सारे क्वेश्चंस कंप्लीट करने के बाद सबमिट करवाएंगे तो स्क्रीन पे आपको ग्रीन में या रेड में लिखा हुआ नज़र आ जाएगा। अगर तो आपका Test क्वालिफाई हुआ होगा, जिसकी एक लिमिट है कि इतने परसेंट आपके अगर आंसर ठीक हैं तो आप क्वालिफाई कर लेंगे, ग्रीन में लिखा आ जाएगा कि आप क्वालिफाई कर चुके हैं। और अगर अनफॉर्चुनेटली आप फेल कर जाते हैं तो ये रेड में आपको लिखा हुआ नज़र आ जाएगा कि आपका Test फेल हो गया है, बेटर लक नेक्स्ट टाइम। तो रेड की सिचुएशन में तो यही है, इस कंडीशन में ये है कि आप को कोई उम्मीद नहीं होगी इन फ्यूचर कि आपको बुलाया जाएगा। और सेकेंडली जो ग्रीन में लिखा है क्वालिफाई, इसका ये मतलब नहीं है कि आप अगले स्टेप के लिए बुलाए ही जाएंगे। इसमें ये होता है कि चूँकि ये काफ़ी दिन तक Test चलते रहेंगे, मुख्तलिफ सेंटर्स में होंगे और स्पेसिफिक सीट्स हैं, गिनी चुनी सीट्स होती हैं, तो उसके हिसाब से मेरिट बनता है। जब सारे Test कंप्लीट होने के बाद मेरिट बनेगा और टॉप मेरिट वालों को पूरे Pakistan में से सारे सेंटर्स के हिसाब से जो मेरिट फाइनल होगा उसके अकॉर्डिंगली वो शॉर्ट लिस्ट करके उनको एसएमएस आ जाएगा, जो कि तीन हफ्ते का टाइम है। तो Test कंप्लीट होने के बाद आप जहन में ये रखें कि फर्स्ट वीक ऑफ मई में इसका फाइनल जो Test का रिज़ल्ट आ जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि आप Test क्वालिफाई कर चुके हैं। और इसके बाद आपको जो फर्दर फॉर्मेलिटीज़ होंगी, जिसमें Medical Test होगा और मेडि Personality Test होगा, डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए जाएंगे, Trade Test और interview, document verification, final selection, इन सब के लिए फर्दर फर्दर फिर आपको बुलाया जाएगा। अब मेजरली बात करें तो इसके बाद हमारा Test के फ़ौरन बाद आता है आपको डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने होते हैं, Medical Test होता है, फिर Interview और साइकोलॉजिकल Test होता है, फिर उसके बाद आपको Interview के लिए बुलाया जाता है। जिस दिन Interview Test होता है उसी दिन Trade Test भी लिया जाता है। LDC और Udc का टाइपिंग Test होता है। असिस्टेंट के लिए कोई टाइपिंग Test नहीं है तो सिर्फ उनका Interview ही होगा। फिर Interview के अराउंड दो महीने के अंदर अंदर आपको फाइनल सिलेक्शन के लिए कॉल आती है, जिसमें कहा जाता है कि आप सेंटर में आके अपने डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन करवाएं। पंद्रह दिन का वो टाइम होता है जिसमें आपने इवन पुलिस वेरिफिकेशन अपनी यूनियन काउंसिल से, अपने इलाके से रेफरेंसेस, ये वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपने साइन करवा के, अटेस्ट करवा के डिपॉजिट करवाने होते हैं और फिर आपको फाइनल कॉल लेटर मिलता है जिसकी बेस पे आपने ज्वाइनिंग देनी होती है। तो इन स्टेप्स में अगर हम डॉक्यूमेंट Submission का, Personality Test का, Medical Test, Trade Test, Interview, documents verification और फिर फाइनल सिलेक्शन, इनके ऊपर हम मज़ीद बात नहीं करेंगे क्योंकि इनसे रिलेटेड वीडियोस ऑलरेडी हमारे चैनल पे अपलोडेड है। इनके अलग अलग लिंक्स भी हैं और इकट्ठी वीडियो में भी हैं। मैं अलग अलग लिंक्स को डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। हर सब्जेक्ट के ऊपर जो वीडियो है, कंसर्न वीडियो, उसका मैं लिंक ऐड कर दूंगा। अब मेजर जो आज के इस वीडियो का पर्पस है वो हमारे Test का पैटर्न है। Test पैटर्न में जैसे मैंने पहले बताया, सबसे पहले हमारा आएगा इंटेलिजेंस का पोर्शन, जिसमें 40 सवाल होंगे, आपके पास साढ़े सत्रह से अठारह मिनट होंगे। इंटेलिजेंस पोर्शन में आपके वर्बल और नॉन वर्बल आ जाएंगे। वर्बल आपके अराउंड इसमें 30 सवाल आपके वर्बल होंगे, जिसमें वो स्टेटमेंट लिखी होती है और उसका आपने आंसर नीचे एमसीक्यूज़ में से देना है। और नॉन वर्बल में आपकी शेप्स आ, आ जाएंगी, जिसमें पैटर्न आ, आ जाएंगे, वो 10 क्वेश्चंस होते हैं। वर्बल में ज़्यादातर आपको सीरीज़ वाले करने मिलेंगे कि ये सीरीज़ है थ्री फाइव सेवन डैश और इलेवन और ये, तो इसमें क्या आएगा। या फिर इस तरह के सवाल होंगे कि तीन लोग हैं, एक बंदा एक काम इतनी देर में कर लेता है, दूसरा इतनी देर में कर लेता है, तीसरा इतनी देर में, मिल के करेंगे कितनी देर में। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपने प्रिपेयर करने हैं। फिर उसके अलावा कंडीशंस वाले क्वेश्चंस आते हैं कि अगर ये ये करता है, फ़लाँ इससे इतना बड़ा है, फ़लाँ इससे इतना छोटा है, तो कौन सी स्टेटमेंट ठीक है, कौन सी स्टेटमेंट गलत है, तो वो आपको ऑप्शंस में से देखने को, वो आपको सिलेक्ट करने होंगे। वर्बल के आपके तीस सवाल होंगे और नॉन वर्बल के जिसमें शेप्स आपको दी होंगी कि ये पैटर्न चल रहा है, इसके बाद अगली शेप कौन सी होनी चाहिए, ये आपको दस सवाल होंगे। ये टोटल चालीस सवाल का पोर्शन होगा इंटेलिजेंस का और ये आपने साढ़े सत्रह मिनट में करना होगा। जब आप ये सबमिट करवा देंगे उसके बाद आपको ऑप्शन आएगा अगला शुरू करने का। उस टाइम पे आप ब्रेक ले सकते हैं और फिर आगे आपका एकेडमिक का पोर्शन आ जाएगा। एकेडमिक के पोर्शन में थोड़ा सा डिफरेंस है LDC, Udc और असिस्टेंट का। असिस्टेंट का जेनेरिक है जिसमें आपको कोई ऑप्शन चूज़ करने को नहीं मिलेगा, डायरेक्टली आपका जो वो एकेडमिक का पोर्शन है उसका Test स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन LDC Udc की बात करें तो उसमें आपके पास ऑप्शन होगा आर्ट्स और साइंस को चूज़ करने का। अगर आप आर्ट्स स्टूडेंट्स हैं तो आप वहाँ पे आर्ट्स को चूज़ करेंगे और साइंस के स्टूडेंट्स हैं तो साइंस चूज़ करेंगे और फिर आगे आपके क्वेश्चन शुरू हो जाएंगे। असिस्टेंट में ये है कि आपको चूज़ नहीं करना होगा, वो चाहे आप आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं चाहे साइंस बैकग्राउंड से हैं, आपका Test सेम होगा, ठीक है। और अब आगे अगर हम चलें, दोनों के लिए ही हमारा सेम रहेगा। इंग्लिश के हमारे सोलह सवाल होंगे, चालीस में से सोलह सवाल आपके इंग्लिश के होंगे। इंग्लिश की बात करें तो उसमें आपने प्रिपेयर करने हैं इडियम्स, पेयर ऑफ वर्ड्स करने हैं, उसके अलावा डायरेक्ट इनडायरेक्ट आ जाते हैं, एक्टिव वाइज पैसिव वाइज आते हैं, मतलब आपने मेजरली वो ग्रामर आपकी चेक करनी होती है उन्होंने। सिनोनिम एंटोनिम आते हैं, पार्ट ऑफ स्पीच आते हैं, तो ये चीज़ें तकरीबन सोलह सवाल आपके इंग्लिश के होते हैं। फिर आठ सवाल आपके जनरल नॉलेज रिलेटेड हो जाते हैं, जिसमें आपके कुछ बॉर्डर्स का पूछ लेता है कि Pakistan इंडिया की बॉर्डर लाइन का नाम क्या है, या अफ़गानिस्तान के साथ बॉर्डर, या दूसरे भी जो अहम ममालिक हैं उनके बॉर्डर्स के बारे में, चाइना और इंडिया के बॉर्डर का नाम। इसी तरह कुछ हेड ऑफिसेज का पूछ लिया जाता है, और इसी तरह आपके जो जनरल नॉलेज के सवाल हैं, काफ़ी वो जनरल किस्म के होते हैं, आपको बड़ी वास्ट तैयारी करने की ज़रूरत होगी अगर आपने इसको क्रैक करना है तो। तो ये आठ सवाल आपके जनरल नॉलेज के होंगे, उसके बाद आठ सवाल ही मैथ के होते हैं। अब L D C U D C के लिए और जो है वो LDC के लिए मैट्रिक लेवल की मैथ होगी और जो Udc के लिए है वो इंटर लेवल की मैथ होगी। तो ये चीज़ आपने जहन में रखनी है। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो मैट्रिक के लिए और इंटर के लिए जो जो थी L D C U D C के लिए मैट्रिक और इंटर की जो मैथ है उसी लेवल के क्वेश्चन होंगे। हाँ, असिस्टेंट के लिए जो मैथ के हैं ये मेजरली और प्योरली ना इसमें सारे के सारे ट्रिग्नोमेट्री और इक्वेशंस और ट्राइंगल्स और इसके अलावा सेट्स के बारे में जो यूनियन और इंटरसेक्शन के क्वेश्चन होते हैं, और ज़्यादा इसमें पोर्शन आठ सवालों में तीन से चार आपके चार या पाँच क्वेश्चन आपके ट्रिग्नोमेट्री के साइन कॉस टेन के रिलेटेड होंगे। उसके अलावा अगर आप L D C U D C हैं तो उसके आपके साइंस के क्वेश्चंस नहीं होंगे, बड़े ही बेसिक किस्म के थोड़े बहुत आर्ट्स वालों के लिए तो कुछ नहीं और साइंस वालों के लिए वो जनरल जो साइंस है उसके क्वेश्चंस होंगे। लेकिन असिस्टेंट के लिए आपके प्योरली मैथ सॉरी फिजिक्स और केमिस्ट्री रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, जो कि डीप नॉलेज अगर आप रखते हैं तो ही आप कर सकते हैं। ये यहाँ पे ड्रॉबैक है आर्ट्स के बैकग्राउंड वाले लोगों के लिए जो असिस्टेंट के लिए जा रहे हैं, उनको उन्होंने पढ़ा नहीं होगा, शायद उन्होंने मैट्रिक में भी आर्ट्स पढ़ा हो और फिर आगे इंटर में उन्होंने एफए किया हो, उसके बाद उन्होंने बेसिकली वही जो बीए है वही किया हो, कहीं पे भी उन्होंने साइंस नहीं पढ़ी होगी, लेकिन यहाँ पे उनको भी वो आठ क्वेश्चंस आएंगे और जिसमें फ़िज़िक्स और केमिस्ट्री होगा। तो I am sorry, I wish you good luck कि आप कामयाब हों, बट the thing is के ये क्वेश्चंस लाजमी हैं असिस्टेंट के लिए, ठीक है जी। उसके बाद ये वाला पोर्शन आप ख़त्म करेंगे जिसमें फिर से एक दफ़ा रिवाइज़ कर लेते हैं। सोलह क्वेश्चन इंग्लिश के, आठ साइंस के, आठ जीके के जनरल नॉलेज के और आठ मैथ के। इन क्वेश्चंस के बाद अच्छा, जो लोग आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं L D C U D C के, उनके इसमें इस्लामिक स्टडीज़ और Pakistan अफेयर्स, Pakistan स्टडीज़ रिलेटेड जो है वो उस हवाले से क्वेश्चंस आ जाएंगे, वो जनरल नॉलेज और उसमें कवर हो जाएंगे आपके साइंस की जगह पे। ये चालीस सवाल आपने साढ़े सत्रह मिनट में क्रैक करने हैं। उसके बाद नेक्स्ट चलेंगे तो फिर आखिरी पोर्शन जो है कंप्यूटर। चूँकि L D C, U D C और असिस्टेंट ये जॉब्स ही ऐसी हैं कि आपको इन फ्यूचर जो फील्ड में आपको कंप्यूटर पे ही काम करना पड़ेगा, तो आपको ऑलरेडी कुछ इनकी बेसिक्स का पता होना चाहिए। तो कंप्यूटर पोर्शन में आपके पच्चीस सवाल होंगे और टाइम आपके पास होगा दस मिनट। लेकिन ये इतना टाइम टेकिंग होता नहीं है क्योंकि या तो आपको आता है जवाब या नहीं आता, इसमें कोई सॉल्व करने वाली बात नहीं है। सॉल्व करने वाली आपको कुछ मैथ के क्वेश्चंस में और ज़्यादातर वही जो तीस वर्बल क्वेश्चन इंटेलिजेंस के पोर्शन में है वहाँ पे आपको टाइम देना पड़ेगा, या नॉन वर्बल में जो शेप्स हैं वो पैटर्न आपको बहुत गौर से देखने के बाद ही समझ आते हैं, तो इस वो टाइम टेकिंग है, वहाँ पे आपको टाइम मैनेज करना पड़ेगा। बट उसके लिए I suggest कि जो चीज़ें बहुत ज़्यादा, जिसकी इबारत बहुत बड़ी है, स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा है, उसको आप स्किप कर दें फॉर that time, ताकि आपका टाइम बच सके। और एंड पे आपके पास ऑप्शन होता है, उस चीज़ पे भी बात करते हैं, पहले कंप्यूटर पोर्शन को देख लेते हैं। कंप्यूटर पोर्शन के बेसिकली तीन मेजर हिस्से होते हैं इसमें। शॉर्ट कीज़ के क्वेश्चंस होते हैं, फिर जो बार्स होती हैं हमारे एम एस ऑफिस में या एक्सेल में या शीट, जो शीट में यानी वो, और पावर पॉइंट में जो ऊपर बार्स चल रही होती है जिसमें हम उसको बोल्ड करने के हवाले से, फॉन्ट्स के हवाले से मार्जिन और फार्मूलाज यूज़ करते हैं, इन चीज़ों के वो आपको बार्स की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि आपका फॉन्ट किस बार के अंदर आता है, फॉन्ट साइज़ कहाँ पे आता है, मार्जिन किधर है, फार्मूला किधर है। ये जो मेजर चीज़ें होती हैं ये किस किस बार के अंडर आती हैं। उसके अलावा फॉन्ट साइज़ का आपको आइडिया होना चाहिए कि मिनिमम कितना हो सकता है, मैक्सिमम कितना हो सकता है। इसी तरह एक्सेल की शीट में आप कितने कॉलम्स मैक्सिमम ऐड कर सकते हैं, कितनी रोज़ ऐड कर सकते हैं। फार्मूलाज की बात करें तो कहाँ से आप कॉपी करते हैं, क्या क्या फार्मूला बेसिक्स आप यूज़ कर सकते हैं। और इनकी शॉर्ट कीज़ की बात करें तो आपको पता होना चाहिए बोल्ड कैसे करते हैं, इटैलिक, स्पेलिंग चेक करने के लिए क्या है या डेट ऐड करने के लिए क्या है। ये वो क्वेश्चंस मैं आपको, वो एग्जांपल्स में भी मैं आपको वही क्वेश्चंस बता रहा हूँ जो कि Test में आज आ चुके हैं, तो आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए, आपको नो how हो कि आपने किस पॉइंट ऑफ व्यू से इसकी प्रिपरेशन करनी है। लेकिन ये इतने जेनेरिक किस्म के क्वेश्चंस हैं कि कोई आपको आके ये नहीं बता सकता कि ये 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 क्वेश्चंस प्रिपेयर कर लो। हाँ, वही इसी तरह मैं हिंट दे सकता हूँ कि आप इस जो है इन चीज़ों से रिलेटेड, जैसे कि शॉर्ट कीज़ मैंने कुछ आपको बताई, इसके अलावा आप गूगल पे सर्च करें कि जो शॉर्ट कीज़ है एम एस ऑफिस की वो हम कौन कौन सी यूज़ कर सकते हैं, तो जो सामने आपके पास आते हैं दो चार पेजेस आ जाए आपको वो शॉर्ट कीज़ मिल जाए तो वो सारी दोहरा लें। उसके अलावा जो तीसरा शॉर्ट कीज़ बार्स के अलावा जो तीसरा है वो जेनेरिक एम एस ऑफिस है। इसमें आपको वर्ड की बारे में पता होना चाहिए, इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, हम किस तरह टेबल ऐड करते हैं, टेबल में रोज़ कॉलम्स के क्या हम किस तरह ऐड कर सकते हैं, उनके मार्जिन किस तरह ग्रिड लाइन से सेट कर सकते हैं या कोई और तरीका है। एक्सेल में भी इसी तरह आपको वही जो जैसे बात है कि शीट्स कितनी ऐड कर सकते हैं, रोज़ कॉलम्स किस तरह, आउटलुक के बारे में हम मेलिंग कहाँ से यूज़ कर सकते हैं एम एस ऑफिस में, और क्लिप आर्ट के हवाले से। ये कुछ ना जनरल सी चीज़ें हैं जो कि आज के Test में काफ़ी ज़्यादा रिपीट हुई हैं। तो ये हमारा पूरे का पूरा पैटर्न है। एक दफ़ा रिवाइज़ कर ले तो इंटेलिजेंस के चालीस सवाल अठारह मिनट साढ़े सत्रह मिनट टाइम, एकेडमिक के चालीस सवाल साढ़े सत्रह मिनट टाइम और कंप्यूटर के पच्चीस सवाल और दस मिनट टाइम। टोटल ये आपके एक सौ पाँच सवाल और अराउंड फोर्टी फाइव मिनट्स time होगा। इसी में ही आपने करना है और एट the end आपको Test का रिजल्ट फॉर that time आप क्वालिफाई हैं या अनक्वालीफाई किया है वो आपको पता चल जाएगा। फाइनल फिर आप शॉर्ट लिस्ट होते हैं वो Test के रिजल्ट के टाइम पे, जो कि एक्सपेक्टेड यही है कि फर्स्ट वीक ऑफ मई।
और इसके अलावा फिर जो इसके फर्दर स्टेप्स हैं रिक्रूटमेंट के, जिनके बारे में हमने पहले बात की है, उसको भी जो टाइम लगेगा वो टाइमलाइन मैंने उन अलग वीडियोस में बात की है, कितने देर बाद कौन सी चीज़ कौन सा स्टेप आता है Test के बाद, कब वो मेडिकल के लिए या डॉक्यूमेंट Submission के लिए बुलाते हैं, कब Personality Test होता है, कब Interview और Trade Test होता है और फाइनल सिलेक्शन। तो ये आप जहन में रखें कि फाइनल सिलेक्शन आपकी एंड ऑफ सितंबर तक ये वाला प्रोसीजर कंप्लीट होगा, जो कि ठीक है आज के दौर में और जो सूरत हाल चल रही है उसमें इतना टाइम तो रिक्रूटमेंट में लगता है, और चूँकि यहाँ पे हमारे स्टेप्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं रिक्रूटमेंट में तो ये इतना टाइम लग जाएगा। एट the end हम एक दफ़ा बात कर लेते हैं जो मैंने क्वेश्चंस के बारे में कहा था कि जो लंबी स्टेटमेंट वाले हैं या जो कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस हैं उनको आप स्किप कर सकते हैं। तो ये Test अटैम्प्ट करते हुए आपको ये चीज़ें जहन में रखनी है। आप स्क्रीन जब ओपन करेंगे, आप लॉगिन करेंगे अपने रोल नंबर और सी एन आई सी के साथ। सी एन आई सी आपने याद रखना है, विदाउट डैश यूज़ करना है। वहाँ पे हो सकता है आपको पैटर्न में वो डैशेस शो कर रहा हो, लेकिन आपने डैश के बगैर उसको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको इंस्ट्रक्शंस भी नज़र आ जाएंगी, एक दफ़ा आप उसे पढ़ें, उसके बाद आप Test स्टार्ट कर सकते हैं। Test के दौरान आप कुछ भी, कोई भी क्वेश्चन अगर स्किप करते हैं, वहाँ पे आपको दो ऑप्शन होते हैं, आप स्किप कर सकते हैं और नेक्स्ट कर सकते हैं। चूज़, जब आंसर आप एक दफ़ा चूज़ करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे तो दोबारा आप वो वाला क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं कर सकते। तो आपको ये चीज़ भी जहन में रखनी है। अगर कोई क्वेश्चन आप स्किप करते हैं तो आपको कंप्यूटर स्क्रीन की राइट साइड पे वो स्किप्ड क्वेश्चन सारे के सारे शो होते रहेंगे, आपको क्वेश्चन नंबर नज़र आता रहेगा कि आप ये इतने क्वेश्चन स्किप कर चुके हैं अभी तक। और अगर आप नेक्स्ट करते करते अपने क्वेश्चंस का आंसर देते हुए, और फॉर एग्जांपल आपने पीछे कोई छः सवाल आपने छोड़ दिए चालीस में से, और चालीसवां क्वेश्चन आप जब नेक्स्ट करेंगे चालीसवें क्वेश्चन का आंसर करने के बाद, तो ऑटोमेटिकली जो पहला स्किप किया हुआ क्वेश्चन था वो आपके सामने आ जाएगा। उसका आंसर क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट करेंगे तो जो दूसरा स्किप किया हुआ वो चाहे आपका क्वेश्चन नंबर एट हो, नाइन हो, इलेवन हो, कोई भी हो, जो भी उसके बाद वाला स्किप किया हुआ क्वेश्चन होगा वो आपके सामने आ जाएगा। इसी तरह आप सारे स्किप्ड क्वेश्चंस को दोबारा से कर सकते हैं, लेकिन एक दफ़ा आंसर चूज़ करने के बाद जब आप नेक्स्ट कर देते हैं तो वो आपके पास फिर ऑप्शन ख़त्म हो जाता है, आप दोबारा से आंसर चूज़ नहीं कर सकते। तो ये जब आप अगर इस दौरान ये हो कि आपने क्वेश्चंस कंप्लीट नहीं किए, चालीस में से तीस अटैम्प्ट किए, टाइम ख़त्म हो गया, तो वो ऑटोमेटिकली जहाँ पे भी आप होंगे वो सबमिट हो जाएगा आपका उधर ही। तो मेरी कोई जो सजेशन यही है कि आप टाइम को अच्छे से मैनेज करें। जो कंफ्यूजिंग लंबी स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है उसको फॉर that time आप स्किप कर दें। जो शॉर्ट इजी क्वेश्चंस हैं वो आप लाजमी अटैम्प्ट करें, फ़ौरन अटैम्प्ट करें और आगे चलें। ये ना हो कि आप किसी ट्रिकी क्वेश्चन के ऊपर अटके रहें, और चूँकि टाइम काफ़ी कम है, आ, मतलब more less than a minute आपको तकरीबन मिल रहा होगा, या अराउंड हाफ मिनट पैंतीस सेकंड आपके पास होंगे जिसमें आपने वो स्टेटमेंट पढ़नी है, आंसर चूज़ करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो अब किसी लंबी स्टेटमेंट वाले, किसी ट्रिकी कोई सॉल्व करने वाले क्वेश्चन पे टाइम वेस्ट किए बगैर आप आगे चले जाएं। आपको एंड पे जो टाइम मिलेगा आप वापस आके इसको जो है आंसर कर सकते हैं सॉल्व करने के बाद। सॉल्व करने की बात आई है तो मैं आपको बता दूं कि आपको चूँकि राइटिंग मटेरियल आपके पास कोई नहीं होगा तो वहाँ पे Test सेंटर में आपके पास एक छोटा सा वाइट बोर्ड होगा, साथ मार्कर होगा, इरेजर होगा। वो अब उस वाइट बोर्ड के ऊपर अपना जो है कुछ भी अगर आपने सॉल्व करना है, कुछ नोट करना है, कुछ भी जो भी करना है, आपने उधर ही वाइट बोर्ड के ऊपर मार्कर के साथ सॉल्व करना है, इरेज करना है, दोबारा करना है, तो ये सारा कुछ है। अगर I hope कि मैंने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें क्लियर कर दी हैं। इसके अलावा भी अगर आपका कोई भी आपकी क्यूरी हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप विदाउट एनी हेजिटेशन नीचे कमेंट कर सकते हैं। मैं इंशाअल्लाह ताला पूरी कोशिश करूँगा जितनी जल्दी और जितना बेहतर तरीके से आपको जवाब दे सकूँ। तो wish you all the best everyone. अल्लाह ताला आपको कामयाब करे, अच्छे से तैयारी करें, रमज़ान है, इबादत करें, दुआएं करें, माँ बाप की खिदमत करें। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। मुझे इजाज़त दें, लेकिन फिर भी दोबारा से मैं कहूँगा अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।